अस्सलामुअलैकुम। आज मैं बनाने वाली हूँ हैदराबादी बिरयानी। उसके लिए मैंने डेढ़ किलो मटन ली हूँ। उसमें मैंने तीन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाली हूँ। इसमें पाँच से छः छोटी इलायची डालेंगे, पंद्रह से बीस काली मिर्च डालेंगे, दालचीनी के चार टुकड़े डालेंगे छोटे, बादियान के फूल डालेंगे। उसके बाद हम इसमें शाह ज़ीरा डालेंगे, हाफ़ टी स्पून पुदीना और धनिया पत्ते डालेंगे इसमें। और मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हूँ, उसको छोटा छोटा चॉप करके वो डाल देंगे इसमें। उसके बाद हम मिर्ची पाउडर डालेंगे। रेड चिली पाउडर मैंने इसमें थ्री टेबल स्पून डाली हूँ, आप वो अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। वन टीस्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। मैंने वन टेबल स्पून धनिया पाउडर डाली हूँ। वन टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर डालेंगे। हाफ़ टी स्पून इसमें ज़ीरा पाउडर डालेंगे। दो से तीन हरी मिर्ची डालेंगे, वो भी आप डालना चाहे तो डालें, टेस्ट के हिसाब से डालें अपने। एक कप दही डालेंगे और मैंने दो टेबल स्पून भर के ये पपैये का पेस्ट ली हूँ, वो डालेंगे इसमें। और नमक डालेंगे अपने टेस्ट के हिसाब से। मैंने वन टेबल स्पून नमक डाली हूँ और ये सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मैंने इसमें बिरिस्ता भी डाली हूँ, बिरिस्ता भी डालें आप। तो बिरिस्ता मैंने पहले ही फ्राई करके रखी थी, तो मैंने वो भी इसमें डाल दी हूँ। बिरिस्ते को भी डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसको मैं रख दूँगी आधे घंटे के लिए। अभी दूसरी तरफ मैंने एक पैन ली हूँ, उसमें मैंने तीन लीटर पानी डाली हूँ। उसमें वन टीस्पून ऑयल डालेंगे, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा डालेंगे, तीन छोटी इलायची डालेंगे और नमक दो टेबल स्पून डालेंगे, क्योंकि हम पानी जब इसका निकालेंगे तो नमक उसके साथ में ही निकल जाएंगे, इसके लिए नमक थोड़ा ज़्यादा डालें। और इसको बॉईल होने के लिए इसका ढक्कन लगा के रख देंगे। तो जब तक कि हमारा ये पानी बॉईल होता है तब तक एक बड़ा बर्तन लेंगे और उसमें हम ऑयल डालेंगे। तो ये मैंने जिसमें बिरिस्ता बनाई थी ये वही ऑयल है। इसको डाल के गरम होने देंगे। उसके बाद मैंने तीन आलू ली हूँ, जिसके छः टुकड़े की हूँ। उसमें से तीन मैंने ग्रीन कलर लगाई हूँ और तीन में येलो लगाई हूँ। तो इसको फ्राई करके लेंगे।
तो पानी भी देखें हमारा राइस का हो गया है। तो मैंने डेढ़ किलो चावल ली हूँ। इसको धो के इसमें डाल देंगे। तो चावल डाल के हो गया है। अभी मिक्स करके इसको भी पकने के लिए रखेंगे। तो जब तक कि हमारा चावल पकेगा तो हम दूसरे वाले भी आलू फ्राई करके लेंगे। हमारा ग्रीन वाला आलू फ्राई हो चुका है। तो ये आलू को भी फ्राई कर लेंगे। तो आलू फ्राई हो जाने के बाद इसी ऑयल में थ्री टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। तो तेल थोड़ा सा ज़्यादा ही डालिए, बिरयानी में तेल थोड़ा ज़्यादा ही अच्छा लगता है। उसको डाल के गर्म हो जाने के बाद हम इसमें जो हमारा गोश्त को मसाला लगा के रखे थे वो गोश्त डालेंगे। अगर आप चाहें तो उसको रात भर भी मसाला लगा के रख सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और मिक्स करने के बाद इसको मैंने 20 मिनट तक का पकाई हूँ और ये गोश्त बहुत अच्छे से गल गया था। तो जब तक कि हमारा गोश्त पकता है, यहाँ पर चावल भी रेडी है, इसका पानी निकाल लेंगे। तो इसका पानी मैंने निकाल के रख चुकी हूँ। गोश्त का मसाला भी पक गया है। तो इसमें मैंने जो आलू फ्राई की थी वो आलू डाल दूँगी इसमें। और इसको भी अच्छे से मिक्स करके दो मिनट और पकाएंगे इसको। तो हमारा मसाला और गोश्त सब आलू सब कुछ हो रेडी है। अभी जो चावल हमने बॉईल करके रखे थे वो चावल इस पर डालेंगे। तो मैं एक ही लेयर में सब बना रही हूँ, डबल लेयर वाला नहीं बना रही हूँ। ऐसे ही थोड़ा थोड़ा करके चावल सब डाल देंगे इसमें। और आपको कैसी लगी मेरी रेसिपी ज़रूर बताइएगा। इसी के साथ मैंने रबड़ी खीर भी बनाई हूँ। तो मैंने चावल सब डाल दी हूँ इसके ऊपर। अभी मैंने थोड़ा सा दूध ली थी, वन फोर्थ कप, और उसमें मैंने केसर को भिगा के रखी थी। तो आप चाहे तो इसमें कलर भी डाल सकते हैं, मैंने कलर नहीं डाली हूँ। तो ये हो गया डाल के। अभी इसके अंदर हम धनिया पत्ते और पुदीना पत्ता डालेंगे। उसके बाद इसके ऊपर थोड़ा बिरिस्ता डालेंगे। तो ये मैंने कम से कम चार किलो का बनाई हूँ। ये टमाटर पतले पतले स्लाइस करके डालेंगे।
और इसको 20 मिनट के लिए दम पे रखेंगे। देखिए हमारी बिरयानी रेडी है। अब इसको सर्व करेंगे। तो ये एक बार बनाइए, ये मैंने ईद मिलादुन्नबी के लिए बनाई थी। तो ये आप कोई भी चीज़ के लिए बना सकते हैं, कोई फ़ंक्शन हो या कोई मेहमान आ रहा हो तो आप इसे बना सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो आप इसको चिकन में भी बना सकते हैं, चिकन में तो और जल्दी बन जाएगी ये। तो कैसी लगी आपको मेरी रेसिपी ज़रूर बताइए। दुआ में याद रखिए। सबको जश्न ईद मिलादुन्नबी मुबारक। तो देखिए तैयार है हमारी Hyderabadi Mutton Biryani और उसके साथ में ये रबड़ी खीर है। अल्लाह हाफिज़।